हलो मैं हूं गौरव और आज हम कुछ सामान ने सामानों से एक माओध हर्गन बनाएंगे और यह सामान ने सामान है दो आइस क्रीण स्टिक्स एक पेपर की स्ट्रिप दो मैध स्टिक्स और दो रवर बेंड्स सबसे पहले हम आईस्क्रीम स्टिक पर एक माचिस की तिली रख देंगे उसके बाद उसे पेपर स्टिप से कवर कर देंगे और दूसरी तरफ दूसरी माचिस की तिली रख देंगे और आखरे में दूसरी आईस्क्रीम स्टिक से इसको कवर कर देंगे अब बस हमें दोनों तरफ रबर्बेंड को बादना है और हमारा पाउथ और गन तयार है यह माचिस की तीली का हम आगे वाला भाग तोड़ भी सकते हैं साउंड तब प्रोडूस होती है जब कोई चीज वाइबरेट करती है उस वाइबरेशन की वज़ए से एर वाइबरेट करती है और हम सुन पाते हैं हमारे माउथ और गन में भी कुछ ऐसा ही हो रहा है इन दोनों आइस्क्रीम स्टिक्स के बीच में हमने दो माचिस की तीलीयां लगा दी थी जिसके वज़े से पेपर स्टिप को वाइबरेट होने के लिए कुछ जगह मिल गई दो पेपर स्टिप को भी उनके एंड से पकड़ कर आप ये माउथ और गर मना सकते हैं इसमें आप अलग-अलग variations करके ये देख सकते हैं कि उससे sound की quality पर क्या फर्क पड़ रहा है जैसे ice cream stick की लंबाई को कम जादा कर सकते हैं पेपर स्टिप की width को या फिर उसकी thickness को change कर सकते हैं या फिर पेपर स्टिप की जगए अलग-अलग material का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो ये variations करें और अपना खुद का personalized mouth organ मनाएं Thank you झाल झाल